Hello everyone, welcome back to my channel Neha Khan tutorial. So guys, इस नेक एम्ब्रॉयडरी की वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, जिसने नहीं देखी है वो जाके एक बार चेक कर ले। सो गाइस, इस वीडियो में मैं आपके साथ स्लीव्स की एम्ब्रॉयडरी डिजाइन शेयर करूंगी एंड इस कुर्ती की Cutting and Stitching भी शेयर करूंगी। सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। कुर्ती की Cutting करने के लिए यहाँ सबसे पहले मैं लाइनिंग फैब्रिक ले रही हूँ। तो ये मैंने रेयॉन फैब्रिक लिया है जिसको मैंने फोर लेयर्स में फोल्ड करके रखा है। Then यहाँ मैं शोल्डर की मार्किंग कर रही हूँ। तो शोल्डर के लिए मैंने 6.5 इंचेस पर मार्क किया है। Then यहाँ मैंने आर्म होल के लिए 7 इंचेस पर मार्क किया है। आर्म होल का शेप देने के बाद अब हम बस्ट एंड वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो बस्ट के लिए जो अपना आपका मेजरमेंट है आप वो ले लें प्लस मार्जिन। उसके बाद अब यहाँ मैं ऊपर से सेवन इंचेस पर मार्क कर रही हूँ और यहीं से मैं अपनी वेस्ट की मार्किंग करूँगी। तो जो भी मेरी वेस्ट है मैं उसके अकॉर्डिंग मार्किंग करूँगी और plus margin. And then bust and waist के मार्क्स को आपस में मिला लेंगे। एंड अब जो भी मेरी कुर्ती की लेंथ है मैं उसके अकॉर्डिंग मार्किंग करूंगी, तो आप अपने अकॉर्डिंग मार्किंग कर लें। Then यहाँ ये नीचे से कॉर्नर से जो भी मेरी लेंथ है उसकी मार्किंग करने के बाद यहाँ कॉर्नर से ही मैं अपनी वेस्ट की मार्क से इस मार्क को अटैच कर लूँगी और नीचे से एक कर्व्ड राउंड शेप दे दूंगी। अब हम इसकी Cutting कर लेंगे। तो ये Cutting करने के बाद अब यहाँ मैं ऊपर थ्री इंचेस पर मार्क करके और शोल्डर पे ढाल दे दूंगी। लाइनिंग की Cutting करने के बाद अब हम मेन फैब्रिक पे Cutting करेंगे। तो यहाँ जो मेरा मेन फैब्रिक है मैं उसको डबल फोल्ड करके मैंने रखा है एंड इसके ऊपर मैं लाइनिंग भी रख दूंगी। लाइनिंग को अच्छे से सेट करने के बाद अब हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से मैं आर्म होल की मार्किंग से स्टार्ट कर रही हूँ। तो आर्म होल की मार्किंग करने के बाद अब यहाँ मैं बस्ट से सिर्फ वेस्ट तक मार्क कर रही हूँ। तो वेस्ट पर मैंने यहाँ छोटा सा कट लगा के रखा था, तो बस यहीं तक मैं मार्क कर रही हूँ। एंड उसके बाद हम खुद यहाँ की मार्किंग करेंगे। तो जो भी मेरी कुर्ती की लेंथ है उसको यहाँ कॉर्नर से हम यहाँ वेस्ट तक मिला देंगे और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देंगे।
ऐसा करने के बाद अब हम इसकी Cutting करेंगे। तो इस कुर्ती को मैंने नीचे से कोई भी कर्व्ड शेप नहीं दिया है, क्योंकि मैं अपनी कुर्ती जो बना रही हूँ थोड़े से मुझे कॉर्नर लटके हुए चाहिए इसके। तो जो मेरे अंदर की लाइनिंग थी उसमें तो मैंने थोड़ा सा कर्व्ड शेप दिया था, लेकिन इसको मैं नहीं दूंगी। एंड ये मेरी Cutting हो चुकी है। अब यहाँ मैं नेक की मार्किंग कर रही हूँ। तो जो भी मैंने एम्ब्रॉयडरी करके रखी है उससे हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए मैंने मार्किंग कर ली है एंड ये मैं कट कर रही हूँ। कट किया हुआ पार्ट हम लाइनिंग पर रखेंगे और ये मेरी लाइनिंग है, तो इसमें मेरे दोनों ही पार्ट हैं, फ्रंट एंड बैक। तो इस पे मैंने ये कट किए हुए पार्ट को रख लिया है, तो इसकी मार्किंग कर लेंगे हम। अब ये मेरा फ्रंट नेक तो बन गया है, अब मुझे बैक नेक बनाना है। तो यहाँ मैंने 2.5 इंचेस गहरा बैक नेक भी बनाया है। तो अब मैं इसको सबसे पहले बैक नेक को कट कर रही हूँ। अब मैं बैक पार्ट को अलग कर दूंगी और ये मेरा फ्रंट पार्ट रह गया है। तो अब हम फ्रंट नेक की भी Cutting कर लेंगे। एंड अब यहाँ मैं आर्म होल का भी शेप दे रही हूँ। ये मेरे फ्रंट के आर्म होल हैं, तो यहाँ मैं थोड़ा ढाल देकर फ्रंट के आर्म होल का शेप दे रही हूँ। फ्रंट पार्ट की कंप्लीट Cutting होने के बाद ये मेरी जो लाइनिंग का पार्ट है, अब मैं इस पर जो मेरा मेन फैब्रिक का पार्ट है मैं उसको रख रही हूँ और यहाँ मेरा जो नेक में मार्जिनल फैब्रिक है वहाँ मैं सिलाई लगा दूंगी। और ये मेरा बैक पार्ट है, तो ये मेरा लाइनिंग फैब्रिक है। जो मैंने नेक लाइनिंग फैब्रिक पे कट किया था वही मैंने सेम जो मेरा मेन फैब्रिक था बैक पार्ट का उस पर भी मैंने कट कर लिया था। और इन दोनों पार्ट्स को मैं मिलाकर, दोनों फैब्रिक को मैं आपस में मिलाकर और यहाँ भी मैं हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा दूंगी। तो सिलाई मेरी लग चुकी है। अब यहाँ भी नेक पे मैं कट्स लगा लूंगी। कट्स लगाने के बाद अब मैं इसको पलट लूंगी और पलट के सीधा कर लूंगी। तो इन दोनों फैब्रिक्स को मैं आपस में सही से अटैच कर लूंगी, शोल्डर से एंड आर्म होल से, एंड यहाँ वेस्ट तक मैं सिलाई लगा लूंगी। तो ये मेरी सिलाई लग चुकी है। अब ये मेरा बैक पार्ट है, तो बैक पार्ट पर भी मैं ऐसा ही करूंगी। सबसे पहले यहाँ मैं कट लगाऊंगी।
एंड कट लगाने के बाद यहाँ मैंने ये फ्रंट पार्ट ले लिया है और इन दोनों के आपस में शोल्डर अटैच करके यहाँ मैं सिलाई लगा लूँगी। तो शोल्डर पे सिलाई लगाने के बाद यहाँ जो मेरे कॉर्नर थे मैंने उन कॉर्नर्स को कट कर लिया है। एंड कट करने के बाद इन दोनों पार्ट्स को मैं खींच लूँगी और इनको सीधा कर लूँगी। और ये जो मेरा बैक पार्ट है, यहाँ भी मैं दोनों जो मेरे फैब्रिक हैं, इन दोनों फैब्रिक को आपस में मिलाकर सिलाई लगा लूँगी आर्म होल में एंड यहाँ वेस्ट तक मैं दोनों साइड सिलाई लगा लूँगी। तो ये सिलाई मैं बड़ी टाकी की लगा रही हूँ एंड उसके बाद यहाँ मैं दोनों में फिटिंग लगा दूंगी। तो सबसे पहले यहाँ जो साइड से मैं फिटिंग, ऊपर से फिटिंग लगाती हुई जाऊंगी सारे सारे कपड़ों को एक साथ पकड़ के एंड यहाँ ऊपर वाला कपड़ा हटा दूंगी एंड जो मेरा जो मेरा मेन फैब्रिक है उस पर मैं सिलाई लगाऊंगी एंड उसके बाद यहाँ मैं लाइनिंग पे सिलाई लगाऊंगी। तो ये जो मेरा बचा हुआ फैब्रिक है ये मेरे साइडों से निकला है, तो इनमें से मैं स्लीव्स बनाऊंगी। तो इन दोनों को, तो यहाँ दोनों साइड जॉइंट आ रहा है, तो इन जॉइंट पर मैं सिलाई लगा लूंगी। इन जॉइंट्स को हाइड करने के लिए गाइज मैं यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी करूंगी। तो यहाँ मैंने छोटे छोटे मिरर्स लिए हैं सर्कल शेप में एंड यहाँ बी सेवन थाउजेंड ग्लू लिया है। तो यहाँ मैं छोटे छोटे ड्रॉप्स को रख रही हूँ और इन मिरर्स को इसके ऊपर रखती जाऊंगी। इन मिरर की हेल्प से हम इस जॉइंट को छुपा देंगे। तो यहाँ मैं एक स्ट्रेट लाइन में इन मिरर्स को लगाती जा रही हूँ। एंड उसके बाद गाइज यहाँ मैं दबके का यूज़ कर रही हूँ। तो इसको मैंने वन इंच की लेंथ में कट कर लिया है एंड सुई धागे की हेल्प से इन मिरर्स की बाउंड्री बनाऊंगी। तो यहाँ मैंने मिरर के जस्ट बराबर में यहाँ मैंने दबके को ले लिया है और इसके मिरर के चारों ओर मैं इसको स्टिच कर लूँगी और इस मिरर की बाउंड्री मैं क्रिएट कर लूँगी। इन मिरर का लुक इन्हेंस करने के लिए यहाँ मैं दबके की बाउंड्री बना रही हूँ। तो ऐसे ही मैं सभी मिरर्स की बाउंड्री बना दूंगी। एंड उसके बाद यहाँ मैंने गाइस सुई को लिया है और यहाँ मैं छोटे छोटे मोती ले रही हूँ। तो इन चार मोतियों को मैंने लिया है और थोड़ा सा गैप देके यहाँ ऊपर से इसको नीचे कर लिया है। एंड इसके जस्ट बराबर मैंने सुई को ऊपर निकाला है एंड फिर मैंने चार मोती लिए हैं और इसके नीचे से मैंने इसको ले लिया है। एंड इसकी दूसरी साइड मैं सेम ऐसा ही कर रही हूँ। इन मोती को मैंने लिया है और इससे तो पहली वाली जो लाइन थी उससे थोड़ा नीचे मैंने इस मो, इन मोतियों को निकाल लिया है। एंड ऐसा मैं फिर दोबारा करूँगी। तो मेरी जो दूसरी वाली लाइन मैंने बनाई थी उससे मैंने एक मोती का गैप छोड़ के मैंने इन सुई को निकाला है और इससे फिर थोड़ा सा नीचे मैंने सुई को नीचे ले लिया है। एंड दूसरी साइड भी मैं सेम ऐसा ही कर रही हूँ।
एंड उसके बाद यहाँ मैंने कोरा लिया है गाइस, तो मैंने कोरे के छोटे छोटे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं और इसको बीच में से सिल लिया है। ऐसा करने के बाद यहाँ मैंने एक दबके का छोटा सा पीस लिया है और इसको मैंने यहाँ इसके जहाँ से मैंने सुई निकाली थी उसके जस्ट बराबर में सुई मैंने दोबारा नीचे ले ली है और ये एक सर्कल बन गया है। एंड मैंने दूसरी साइड से फिर सुई निकाली है और इस सर्कल को दूसरी साइड से भी सिल लिया है। एंड यहाँ मैंने थोड़ा सा इसका गैप छोड़ के यहाँ आगे से मैंने सुई को ले लिया है और इसके जस्ट बराबर का ही मैंने एक दबके का पीस फिर लिया है और इस सर्कल के अंदर से मैंने निकाल लिया है। और इसके जस्ट बराबर में मैंने फिर सुई को निकाला है और इससे थोड़ा बड़ा मैंने दबके का पीस लिया है। तो जो मैंने पहली लाइन मैंने बनाई थी इससे थोड़ा सा नीचे मैंने सुई को निकाला था और मैंने इसको भी मैं दूसरी साइड से सिल ले रही हूँ। एंड इसके जस्ट बराबर में थोड़ा सा गैप छोड़ के थोड़ा सा नीचे को मैंने सुई निकाली है और इससे थोड़ा बड़ा पीस मैंने लिया है और इसको भी मैंने सेम इसी तरह से सिल लिया है। एंड आपको दिख ही रहा होगा गाइस मैं किस तरह से सिल रही हूँ, तो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो ऐसे ही छोटी छोटी पत्ती सी मैं पूरी स्लीव्स में बना लूँगी और देखिए मेरे स्लीव्स का यह है फाइनल लुक। तो इन स्लीव्स को कट करने के बाद मैं कुर्ती में अटैच कर लूँगी, तो वो मैंने नहीं दिखाया था, तो मैं आपको डायरेक्ट अब कुर्ती का फाइनल लुक दिखाती हूँ गाइज। तो this is the final look of my dress. तो गाइज आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। एंड वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।